ब्रह्मान की सभी तत्वों को शुद करने के लिए बीजरूप स्थिती यहाँ योग के सबसे शक्ति-शादी स्थिती है हमें बीजरूप स्थिती का आनुभव करने के लिए परमधाम में स्थित होना पड़ेगा शिबाबा दस्वे और ममा बाबा नफवे उर्जास्तरों में है अगर हम यह तीनों बिंदूँ को सरल रेखा से जोड़ेंगे तो हमें एक त्रिकोन मिलेगा शिबाबा से एक सीथी रेखा निकालेंगे जोके ममा बाबा को जोड़ने वाले पॉइंट की रेखा को एक बिंदू में मत्थे में छूती है इसी बिंदू पर हम आत्मा को आखर बैठना है क्योंकि इस बिंदू में हमें शिबाबा ममा बाबा की एनरजी प्राप्थ होती है इसी बिंदू को हम अति उच्चे आथ्यात्मिक उर्जा बिंदू कह सकते हैं इसी कारण यह योग में शक्ति प्राप्त होने का सर्वच उर्जबिंदु है, इसलिए हमें योग में बार बार इसी उर्जबिंदु में स्थित होना है, जिससे हम जल्दी ही बीच रूप स्थिती को प्राप्त कर सकते हैं यहाँ बिंदू से सारी भौतिक जगत को हम अती शक्ती शाली किर्ने दे सकते हैं, इसलिए यहाँ मनसा सेवा के लिए भी सर्वुच्च स्थान है अगर कोई आत्मा दो दिन अर्थाद 48 खंटा तक इसी स्थान पर अखंड आत्मिक स्थिती में स्थित रहेगी तो उस आत्मा का भौतिक शरीत तीसरे दिन ही छुट जाएगा और वह आत्मा फरिष्टा बन उड़ जाएगी